नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सभी के समक्ष एकादशी जागरण के महात्म्य की कथा प्रस्तुत कर रही हूँ। आइए शुरू करते हैं। बोलो बांके बिहारी लाल की जय। जय श्री कृष्ण। सभी धर्मों के ज्ञाता, वेदों और शास्त्रों में निपुण, सबके हृदय में वास करने वाले भगवान श्री हरि विष्णु जी के तत्व को जानने वाले तथा भगवत परायण Prahladji जब सुखपूर्वक बैठे हुए थे, उस समय उनके समीप सभी धर्मों का पालन करने वाले महर्षि पधारे। उन महर्षियों ने कहा, Prahladji, आप कोई ऐसा साधन बताइए जिससे ज्ञान, ध्यान और इंद्रिय निग्रह के बिना ही अनायास भगवान विष्णु का परम पद प्राप्त हो जाता है। उनके ऐसा कहने पर सभी लोगों के हित के लिए उद्यत रहने वाले विष्णु भक्त महाभाग Prahladji ने संक्षेप में कहा, हे महर्षियों, जो अठारह पुराणों के सार से भी सारतर तत्व हैं, जिसे कार्तिकेय जी के पूछने पर भगवान भोलेनाथ ने उन्हें बताया था, मैं उसका वर्णन करता हूँ। महादेव कार्तिकेय से बोले, जो कलयुग में एकादशी की रात में जागरण करते समय वैष्णव शास्त्र का पाठ करता है, उसके कोटि जन्मों में किए हुए चार प्रकार के पाप नष्ट हो जाते हैं। जो एकादशी के दिन वैष्णव शास्त्र का उपदेश करता है, उसे मेरा भक्त मानिए। जिसे एकादशी के जागरण में निद्रा नहीं आती तथा जो उत्साह पूर्वक नाचता और गाता है, वह मेरा विशेष भक्त है। मैं उसे उत्तम ज्ञान देता हूँ और भगवान विष्णु उसे मोक्ष प्रदान करते हैं। अतः मेरे भक्त को विशेष रूप से जागरण करना चाहिए। जो भगवान विष्णु से बैर करते हैं, उन्हें पाखंडी जानना चाहिए। जो एकादशी की रात को जागरण करते और गाते हैं, उन्हें आधे निमेष में अग्निष्टोम तथा अतिरात्र यज्ञ के समान फल प्राप्त होता है। जो रात्रि जागरण में बार बार भगवान विष्णु के मुखारविंद का दर्शन करते हैं, उनको भी वही फल प्राप्त होता है। जो मनुष्य द्वादशी तिथि को भगवान विष्णु के आगे जागरण करते हैं, वह यमराज के पाश से मुक्त हो जाते हैं। जो द्वादशी को जागरण करते समय गीता शास्त्र से मनोविनोद करते हैं, वह भी यमराज के बंधन से मुक्त हो जाते हैं। जो प्राण छूटने के बाद भी द्वादशी का जागरण नहीं छोड़ते, वह धन्य और पुण्यात्मा हैं। जिनके वंश के लोग एकादशी की रात में जागरण करते हैं, वह धन्य हैं। जिन्होंने एकादशी को जागरण किया है, उन्होंने यज्ञ, दान, गया श्राद्ध और नित्य प्रयाग स्नान के बराबर पुण्य को प्राप्त कर लिया है। उन्हें सन्यासियों का पुण्य भी मिल गया।
और उनके द्वारा इष्टापूर्त कर्मों का भी भली भांति पालन हो गया है। हे षडानन, भगवान विष्णु के भक्त जागरण सहित एकादशी का व्रत करते हैं, इसलिए वह मुझे सदा ही प्रिय हैं। जिसने वर्धिनी एकादशी की रात में जागरण किया है, उसने पुनः प्राप्त होने वाले शरीर को स्वयं ही भस्म कर दिया। जिसने त्रिस्पृशा एकादशी की रात को जागरण किया है, वह भगवान विष्णु के स्वरूप में लीन हो जाता है। जिसने हरिबोधिनी एकादशी की रात में जागरण किया है, उसके स्थूल तथा सूक्ष्म सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। जो एकादशी के दिन ऋषियों द्वारा बनाए हुए दिव्य स्रोतों से, ऋग्वेद, यजुर्वेद तथा सामवेद के वैष्णव मंत्रों से, संस्कृत और प्राकृत के अन्य स्रोतों से तथा गीता वाद्य आदि के द्वारा भगवान विष्णु को संतुष्ट करता है, उसे विष्णु भगवान भी परमानंद प्रदान करते हैं। यह पुनः पठते रात्रो गाताम नाम सहस्त्रकम द्वादश्याम पुरतो विष्णोर वैष्णवानाम समाप्तः स गच्छेत परम स्थान यत्र नारायण त्वयम। जो एकादशी की रात में भगवान विष्णु के आगे वैष्णव भक्तों के समीप गीता और विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करता है, वह उस परम धाम में जाता है जहां साक्षात नारायण विराजमान हैं। पुण्यमयी भागवत तथा स्कंद पुराण भगवान विष्णु को अति प्रिय हैं। मथुरा और ब्रज धाम में भगवान विष्णु के बाल चरित्र का जो वर्णन किया गया है, उसे जो एकादशी की रात में भगवान केशव का पूजन करके पढ़ता है, उसका पुण्य कितना है यह मैं भी नहीं जानता। कदाचित भगवान विष्णु जानते होंगे। बेटा, भगवान के समीप गीत, नृत्य तथा स्त्रोत पाठ आदि से जो फल प्राप्त होता है, वही कलयुग में श्री हरि के समीप जागरण करते समय विष्णु सहस्त्र नाम, गीता तथा श्रीमद् भागवत का पाठ करने से सहस्त्र गुणा होकर मिलता है। जो श्री हरि के समीप जागरण करते समय रात में दीपक जलाता है, उसका पुण्य सौ कल्पों में भी नष्ट नहीं होता। जो रात्रि जागरण के समय मंजरी सहित तुलसी दल से भक्ति पूर्वक श्री हरि भगवान का पूजन करता है, उसका पुनः इस संसार में जन्म नहीं होता। स्नान, चंदन, लेप, धूप, दीप, नैवेद्य और तांबूल, यह सब जागरण काल में भगवान को समर्पित किया जाए तो उससे अक्षय पुण्य प्राप्त होता है। पुत्र कार्तिकेय, जो भक्त मेरा ध्यान करना चाहता है, वह एकादशी की रात में श्री हरि भगवान के समीप जागरण करे। जो लोग एकादशी के दिन श्रद्धा भाव से जागरण करते हैं, उनके शरीर में इंद्र आदि देवता आकर स्थिर हो जाते हैं।
जो जागरण काल में महाभारत का पाठ करते हैं वह उस परम धाम में जाते हैं जहां सन्यासी महात्मा जाया करते हैं। जो उस समय श्री रामचंद्र जी के चरित्र का पाठ करते हैं वह योग वेत्ताओं की गति को प्राप्त होते हैं। जिन्होंने श्री हरि भगवान के समीप जागरण किया है उन्होंने चारों वेदों का स्वाध्याय, देवताओं का पूजन, यज्ञों का अनुष्ठान तथा सभी तीर्थों में स्नान कर लिया है। श्री कृष्ण भगवान से बढ़कर कोई देवता नहीं है और एकादशी व्रत के समान दूसरा कोई व्रत नहीं है। जहाँ भागवत शास्त्र है, भगवान विष्णु के लिए जहाँ जागरण किया जाता है और जहाँ शालिग्राम शिला स्थित होती है, वहाँ साक्षात भगवान विष्णु उपस्थित होते हैं। बोलो विष्णु भगवान की जय। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में ओम नमो भगवते वासुदेवाय लिखना ना भूलें। आप सभी का हार्दिक धन्यवाद। हरि बोल हरि बोल हरि हरि बोल, राम बोल राम बोल राम राम बोल।